Hi friends, welcome again in my channel. तो आप थंबनेल देखकर ही समझ गए होंगे कि ये जो दो इवेंट्स हैं इनके बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं Family Alliance की, जो हम लोग एक बार खेल चुके हैं। Family Alliance का मैंने इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाया था जो आप लोगों ने देखा होगा। तो शुरुआत में तो बड़े अच्छे से स्टार मेकर ने Family Alliance को एक नई इवेंट के रूप में हम सभी के सामने लाया और उसमें नए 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 जो चीज़ें थी, प्रलोभन थे, वो हमको दिए गए कि यदि आप लोगों को इसमें ज़्यादा करेंगे, कंट्रीब्यूट करेंगे, ज़्यादा फीडिंग करवाएंगे तो आप लोगों को ये जो है, जो भी टॉप रैंकर्स हैं उनको बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट्स मिलेंगे। पर जब ये चीज़ स्टार्ट हुई इवेंट, तब उसके बाद हमें इसके बारे में मालूम चलना चालू हुआ। तो एक्चुअली देखा जाए तो इसमें जस्ट फीडिंग और जो आ, हमको वो किया गया था कि स्नैच कर सकते हैं हम लोग, वो फाइव फ्री चांसेस जो दिए जाते थे, उसके अलावा बाकी पूरा गेम जो है कॉइन बेस्ड है। तो मतलब जो भी हम बैटल में जो टूल्स वगैरह जो भी छोड़ने होते हैं वो सब जो चीज़ें हैं वो कॉइन बेस्ड है। तो ये टोटली कॉइन बेस्ड इवेंट थी। और दूसरी बात जो बहुत बुरी लगी मुझे इसमें, अब Family Alliance मतलब उन्होंने पांच फैमिलीज़ को जोड़ दिया था, तो हमने सोचा कि ग्रुप में खेला जाएगा, अच्छा होगा। बट इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि मान लीजिए आपकी फैमिली ने बहुत अच्छा एफर्ट्स लगाए और आपकी फैमिली जीत भी रही है, तो यदि Family Alliance में पांच फैमिलीज़ हैं तो उनमें से कम से कम तीन फैमिलीज़ का विन होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपकी विन का कोई भी मतलब नहीं है। तो ऐसे देखा जाए तो पांच फैमिलीज़ में आप ज़्यादातर देखेंगे तो स्टार मेकर पे अक्सर फैमिलियाँ जो हैं वो या तो हाइपर एक्टिव हैं और या तो कुछ ऐसी हैं जो बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है। तो यदि पांच फैमिलीज़ में से आपकी दो या तीन नील हो गई और तो आपने कितना भी ज़ोर मारना है, आप ये जीत ही नहीं सकते Family Alliance वाला जो इवेंट है। और इतने कॉइन्स जो हैं वो इतने कॉइन्स मतलब ये सीधे सीधे रिचार्ज करवाओ वाली बात है, पूरी कॉइन बेस्ड इवेंट है। तो ये चीज़ ज़रूर बताना चाहती थी मैं आपको कि Family Alliance जो है वो बिल्कुल भी अच्छी इवेंट नहीं है। एंड मैं रिक्वेस्ट करती हूँ स्टार मेकर से कि अब यदि इसको लाया जाए तो इसको कुछ नया फॉर्म दिया जाए और इस तरीके से इतना जो कॉइन्स बे, बेस्ड इसको बना दिया गया है तो वो चीज़ बिल्कुल ख़त्म करी जाए। तो अब चलते हैं Heart Signal Event की तरफ जो अभी फ़िलहाल चल रही है। तो ये देखिए, अब हम Heart Signal Event में एंटर करते हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि जब हम एंटर करते हैं तो इस तरीके से दिखाई देता है। अब मैं पहले आपको थोड़ा सा शॉर्टली बता देती हूँ कि इस इवेंट में एक्चुअली करना क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले देख लीजिए आप यहाँ दिखा लिखा हुआ है how to play में be partner, collect, select the best और रिवॉर्ड्स। तो इस तरीके से प्रोसेस है कि आप पहले सबसे पहले पार्टनर बनिए, पार्टनर होना ज़रूरी है, फिर कलेक्ट करिए और सेलेक्ट द बेस्ट, आपके बेस्ट को सेलेक्ट करिए और रिवॉर्ड्स लीजिए। और ये जो आपको नीचे तीन दिख रहे हैं तो ये आपको बता रहा है कि नाइन गोल्ड कॉइन का आपको ये वाला गिफ्ट है, सिक्सटी नाइन गोल्ड कॉइन का ये वाला है। तो ये जो गिफ्ट्स हैं वो आपको अपने पार्टनर को देना है इस इवेंट के दौरान। तो सब कुछ जो चीज़ें हैं तो ये भी ऑलमोस्ट आप देखा जाए तो गोल्ड कॉइन बेस्ड इवेंट ही है एक तरीके से। हाँ, बट इसमें है कुछ चीज़ें जो हम बिना गोल्ड कॉइन यूज़ किए भी कर सकते हैं। तो वो चीज़ें मैं आपको जल्दी से बताती हूँ आगे। तो इसके साथ ही हम नीचे चलते हैं। सबसे पहले आप देखिए फाइंड your partner है, तो आप जब इसको क्लिक करेंगे फाइंड your partner जहाँ लिखा हुआ है, तो आपको ये जो भी है आपके इसमें आपकी म्यूचुअल फॉलो लिस्ट में वो सब आपको दिखाई देने लगेंगे और आप आपके पार्टनर को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब इसमें क्या ट्विस्ट है वो मैं अभी आपको बाद में बताती हूँ। पहले आप थोड़ा सा ये डिस्क्रिप्शन देती हूँ कि क्या कैसे करना होगा। तो सबसे पहले हम थोड़ा नीचे चलते हैं और नीचे चल के आप देख सकते हैं यहाँ ये लिखा हुआ है डेली चेक इन। तो जैसे ही आपने अपने पार्टनर को सेलेक्ट किया तो आप लोगों के जो पिक्स हैं वो यहाँ दिखाई देने लगेंगे। कहाँ? यहाँ दिखाई देने लगेंगे। और जैसे बाकी हम स्वीट कन्फेशन और बेस्ट पार्टनर गेम इन सब में करते हैं वैसी ही चीज़ है ये। ओके, तो फिर आगे बढ़ते हैं, नीचे चलती हैं और ये देखिए सबसे पहले डेली चेक इन। तो आप समझ सकते हैं ये चीज़ तो हम करते आ रहे हैं पहले से ही बहुत सारे इवेंट्स में। तो डेली चेक इन मतलब आप दोनों को यहाँ चेक इन करना है, तो चेक इन करेंगे तो ये आपको जो है ये देखिएगा ध्यान से कि जब आप चेक इन करेंगे तो आपको ये तीन हार्ट जो है वो आपको मिल जाएंगे। और फिर दूसरा है शेयर टू मोमेंट्स, तो आपको अपने मोमेंट्स में शेयर करना है, तो आप शेयर करेंगे, आप दोनों को ही शेयर करना है, दोनों पार्टनर्स को, तो दोनों शेयर करेंगे तो ये जो है चार हार्ट आपको मिल जाएंगे, मतलब आप दोनों के पास में वो चार हार्ट आपको दिखाई देंगे। तो फोर और थ्री सेवन हो रहा है। ओके, अब सेवन हो गए। अब उसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ की रिसीव गिफ्ट्स आपको लिखा हुआ है, ध्यान दीजिए ये कि रिसीव गिफ्ट लिखा हुआ है। तो रिसीव गिफ्ट में क्या है ये, तो ये है कि आप यदि ये जो मैंने ऊपर बताया नाइन गोल्ड कॉइन वाला गिफ्ट है, वो आप यदि अपने पार्टनर को पाँच बार देते हैं, तो पाँच बार देते हैं तो आपके पास में जो है ये इतने हार्ट्स और आ जाएंगे, थर्टीन हार्ट्स और आ जाएंगे। तो इसी तरीके से ये आपको आगे भी बताया गया है कि जैसे ये है, ये वाले गिफ्ट जब आप देंगे सिक्सटी नाइन गोल्ड कॉइन वाले, और वो भी कितने देने हैं, पाँच देने हैं, पाँच देंगे तो आपके पास में कितने आएंगे, हार्ट थर्टी फाइव आएंगे। तो इसी तरीके से है। तो आप ये समझ सकते हैं टोटली कि ये तीनों नीचे की चीज़ें जो तीनों हैं ये टोटली कॉइन बेस्ड हैं। तो सिर्फ इसमें बिना कॉइन के काम कौन सा हो सकता है, इसमें बिना कॉइन के काम हो सकता है डेली चेक इन और शेयर टू मोमेंट्स। अब मैं आपको बताऊं कि यदि ये इवेंट जो है वो सेवन डेज़ की है, तो सेवन डेज़ या फाइव डेज़ की है, तो आप ये सोच सकते हैं कि सेवन आपको डेली मिल रहे हैं, तो सेवन मिल रहे हैं तो आपने सेवन फाइव ज़ा जो हो रहा है थर्टी फाइव हो रहा है। ओके, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो अब ऊपर चल के मैं आपको बताती हूँ सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव हार्ट्स आपके पास आ ही जाएंगे पाँच दिन में। आप गोल्ड कॉइन कोई भी वेस्ट ना करें अपना तो भी, तो आप देख सकते हैं कि ये वाला जो गिफ्ट है आपका ओपन हो जाएगा। अब पर मेन बात ये है कि मैंने ऐसा क्यों लिखा कि पपलू बना रहे हैं ये, है ना। तो वो तो मैंने आपको बताया कि जो Family Alliance वाला है वो किस तरीके से पपलू बना रहे हैं आपको, क्योंकि वो सिर्फ इतना तामझाम उन्होंने दिखाया हुआ है उसके अंदर, इवेंट के अंदर स्नैचिंग और वो सब कुछ। पर आप यदि एट लास्ट जब आप चीज़ें देखते हैं तो आप ये देखते हैं कि जब आप बैटल में लड़ने जाते हैं तो आपका तो एक टूल भी आप नहीं मार सकते विदाउट गोल्ड कॉइन्स। तो ये तो बहुत गलत है। और स्टार मेकर एक्चुअली ये जो है टोटली अब जो है आ, सिर्फ कॉइन बेस्ड होता जा रहा है और अपने मनी मेकिंग है एक्चुअली, और इन चीज़ों पर ध्यान दिया जाए कि ये एंटरटेनमेंट जो चैनल है तो इसको सिंगिंग अच्छी करी जाए यहाँ और एंटरटेन के लिए इतना ज़्यादा हर चीज़ को कॉइन बेस्ड ना बनाया जाए, ये बहुत ज़रूरी है। अब आगे इसके बारे में बात करते हैं हार्ट सिग्नल के बारे में मैंने आपसे बोला कि पपलू क्यों बनाया जा रहा है। तो हार्ट सिग्नल में पपलू बनाया जा रहा है इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जब आप इसको ज्वाइन करेंगे ना तो ये जब आप फाइंड योर पार्टनर लिखा है और आप इसको क्लिक करते हैं तो आपके म्यूचुअल फॉलोअर्स को आपको वो दिखाता है ना। अब हालाँकि उसमें लिखा हुआ है रूल्स में कि पार्टनर्स ही कर सकते हैं, बट पार्टनर्स ही कर सकते हैं तो इसमें स्टार मेकर को ये था कि स्टार मेकर को यहाँ डालना चाहिए था कि यदि आप पार्टनर्स नहीं हो तो आप ये डेली चेक इन वगैरह जो भी है इसके टास्क वो नहीं कर सकते। बट उन्होंने ऐसा नहीं डाला। उन्होंने क्या किया है कि यदि आप बेस्टी भी हैं, आप बडी भी हैं, कॉन्फिडेंट भी हैं, तो आप यदि इस इवेंट को ज्वाइन करेंगे ना तो वो आपको सब करने देंगे। क्या करने देंगे? आपको डेली चेक इन भी करने देंगे, आपको शेयर टू मोमेंट्स भी करने देंगे। डेली आप पाँच दिन तक आप करते रहिए आराम से। और जब आप एट लास्ट ये जो आपका गिफ्ट ओपन हो जाएगा और यदि आपके पास थोड़े बहुत गोल्ड कॉइन्स हैं और आपने अपने पार्टनर को गिफ्ट भी कर दिया है, मतलब आपके बड़ी बेस्टी जो भी आपके साथ में है इस इवेंट में उनको गिफ्ट भी कर दिया है, तो आपके मान लीजिए ये दो जो हैं ये गिफ्ट खुल जाएंगे, क्योंकि बाद वाला तो बहुत ज़्यादा है सिक्स ट्वेंटी, तो इतने गोल्ड कॉइन्स कौन लगाएगा। तो ये जो चीज़ें हैं तो ये यदि ओपन हो भी गई तो बाद में क्या होगा, बाद में क्या होगा वो मैं आपको बताती हूँ वीडियो में।
हाँ तो फ्रेंड्स, पिछली बार जब ये इवेंट आई थी तो मैंने अपनी ही आईडी के साथ इसको join किया था और कुछ गोल्ड कॉइन्स वाले गिफ्ट भी दिए थे अपनी आईडी को। तो देखिए दो जो हैं गिफ्ट्स ब्लिंक हो रहे हैं, ये मुझे मिल गए थे। कलेक्ट करने के लिए जब मैंने क्लिक किया तो इस तरीके से लिखा हुआ आया कि पार्टनरशिप होगी तभी आप इसको बाइंड कर पाएंगे, और आप जानते हैं कि पार्टनरशिप के लिए तो रिंग भी लगती है। और तो इस तरीके से स्टार मेकर ने हमें पपलू बनाया और सिर्फ मुझे ही नहीं, ऐसे न जाने कितने मेरे फ्रेंड्स हैं जिनको स्टार मेकर ने इस तरीके से मूर्ख बनाया। तो आप लोगों को एक बात और ज़रूरी बात बताना चाहूँगी कि इसमें जो मेरे जो फ्रेंड्स हैं जो आपस में पार्टनर थे, उन्होंने जब इस इवेंट को join किया तो उन्होंने मुझे ये बताया कि ये जो गिफ्ट्स हैं जो आपको रिसीव भी हो रहे हैं ना, तो आप इसको रिसीव भी करेंगे तो ये आपके बैगेज में नहीं जाएंगे। ये जो आपका पार्टनर स्पेस है जो शो करता है हमको स्टार मेकर जब हम किसी के पार्टनर होते हैं तो उस पार्टनर स्पेस में ये चले जाएंगे। तो मतलब इस तरीके की चीज़ का बस कोई फ़ायदा नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि ये इवेंट कुछ अच्छी है, टोटली टाइम वेस्टिंग इवेंट लगती है। तो ये जो था ये सब मेरा व्यू है। अब आप सोचिएगा इस बारे में, मैंने अपना व्यू आपको बताया। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिए और मेरे चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye all, take care, have a nice day.